कैसे हैं चात्र, मेरा नम है पटेल हीलर फ्रम अश्वमिक विद्यालाई आज हम गुजराती विशे में यूनीट 127 में 3 लेटर वर्स की पढ़ाई करेंगे जिसमें हमने आगे 3 लेटर वर्स पढ़ पढ़े थे filling the blanks, make the proper word using given letters, join the same words उसकी पढ़ाई की थी अब हम उसमें कौन से तो हस्वाओ वाले जो शब्द हैं उसकी पढ़ाई करेंगे जिसमें हस्वाओ वाले सब्द में सबसे पहले 3 लेटर वर्स में सुखड तो सुखड हुकम मुगट सुथार दूकान जुवान गुजरी गुजरी तूकडी तूलशी तुलसी बटूक बटूक मदूर मदूर दनुश दनुश फिर है फिलिंग दब्लेंज यूनिट 128 यहाँ हमने पढ़ाई की थी किस तरह लिखना है जो सब्द में खाली जगा दी गए है उस सब्दों का पुर्ण लिखना है जैसे के कुरान तो यहाँ जो कु सब्द है यहां खाली जग्य है और रान लिखा है तो कू को यहां लिखना है तो फिर कुरान बनें उसी प्रकार गुरुजी कुमूद, लीलूडी रुदन, बापुजी उस प्रकार कई सारे सब्दों होगे उसमें आपको जहां-जहां खाली जग्या दी गई होगी उस खाली जग्या को आपको बिरना है यूनिट 129 मेक दो वर्ड यूजिंग इवन लेटर यहां जो वर्ड यह गए है सरकल में जो अल्फा पर लिखा है उसको ध्यान में रखके आपको सेंटेंस यानि सब्द बनाना है यहां आप तीर की दिशा देख सकते हैं यहां सरकल के पास से बहार निकला है तो सबसे पहले कौन सा सब्द लेना है सरकल वाला जिस तरह सुर, सुर, शुख, सुद, और सुग, पहले बीच वाला जो सरकल में सब्द है वो लेना है बाद में यह लेना है आपको तीर की दिशा को ध्यन में रखना है फिर है कुलडी कुलडी कुशकी कुमडी कुमार इस प्रकार आपको सब्द बढ़ाना है जोइन दर सेम वर्ड्स यहाँ सेम वर्ड्स है उसको जोइन करना है जैसे गुरु, मुनी, पाजु, जुडाई, खुमारी, रुडी यहाँ सेम सेम जोइन सब्द है उससे जोइन करना है आपको यूनीट वन थट्टी वन यहाँ संटर्स दिये गए है उस संटर्स को पढ़ना है और लिखना है सुहाग शुहाग चीकु शुहाग चीकु खाय वरुन काजु खाय अतूल अतूल लाडु लाडु खाय कुशुम सुखडी सुखडी बनाव बना कुशुम सुखडी बना चातूर चातूर कुलफी बनाव चातूर कुलफी बनाव यूनीट 133 यहाँ टूलेटर वर्ड्स एन फ्री बेटर वर्ड्स है पूल पूल कूल कूल पूर पूर कूश कुश मानू मनू तानू तनू रगू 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 रमू रमू ताडू तडू चडू चडू दाडू तडू राजू रजू सुतर सुतर, गुवड पुवळ, शुकन शुकन, जुलम जुलम, लुहार लुहार, जुवार जुवार, सुकान, शुकान, गुलाल, पुलाल, शुवाश, शुवाश, गुवार, गुवार, पुराण, पुराण, दुकाड, दुका, गुलाबी, गुलाबी, जुवानी, जु कुमारी कुमारी लुहारी लुहारी फिद यूनिट 134 सेंटम्स है उसको आपको पढ़ना है रम रम, कुमार रम, कुमार रम, कुमार जट जट रम, कुमार जट जट रम, कुमार जट पट रम, कुमार जट पट रम बन बन कुमोड कुमोड बन पन कुमोड गणित पन कुमोड पिग्नान बन कुमोड पिग्नान बन यूनिट 138 सब्द वाच्छो अने लखो यहां थ्री रेट वर्स दिये गई है आपको उसको पढ़ना है और लिखना है कूपान पुपन पूजान पुजन दूशान दुशन सूरान सुरन मूराख मुरक बूवड कुवड आमूल अमूल खाजूर खजूर वाशूल वसूल खूर पी खूर पी कूतरी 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 फिर फिलिंग दे ब्लैंक्स यूनिट 139 यहां जो खाली जगा है आपको उसमें आपको आलखाबेट उसमें लिखना है जैसे की बू मी ती तो यहां खाली जगा है उसमें आपको बू फिर मीती लिखा ही है तो जहां खाली जगा है उसी प्रकार आपको इस सब्दों को लिखना है जैसे पूँजारी तो यहाँ पूँजारी बुदान सबूत चाबुक सर्यू इस प्रकार आपको जो फिलिंग दे ब्लैंक से वो लिखनी है यूनिट 114 मेक ओप रबर वर्ड यूजिंग गिवन लेटर यहां आपको जो अल्फाबेट यह गया है उसको यूज करके आपको वर्ड बनाना है जैसे यहां तीर की दिशा है जो सरकल में जो अल्फाबेट है यहां से निकला है तो जू न जू थ जू इ जू ली इस प्रकार इस से और भी सू तर शू पड़ी सू तरी सू चान इस प्रकार आपको वर्ड लिखना है फिर यहां जो सेम अल्फाबेट है यानि सेम वर्ड है उसको आपको जूइन करना है जैसे दूप, मूच, गूण, कुगरा, बासुदी, जासुद इस प्रकार जो सेम वर्ड है उसे आपको जूइन करना है फिर है यूनिट 142 यहां सेंटेंस दिये गए है उसको आपको पड़के लिखना है जूली, दूप, कर, भूमी, दून, कर, जूई, उन्जा, कर, पियूस, बूट, साफ, कर, नूतन, नूतन, दूद, गरम, कर, फिर यूनिट 144 यहां कपी तो टू लेटर वर्ड एन त्री लेटर वर्ड बस दिये गए हैं आपको उसके पड़ना है जैसे सूप, सूप, खूब, खूब, भूम, भूम, दून, दून, इसी प्रकार बुल, दूड, दूर, कूद, पूणी, दूणी, जूणी, जूणी, कूपी, कूपी, मायूरा मयूर, कापूरा कपूर, कशुरा कशूर, सापुता सपुत, कामूला कबूल, बालूना बलुन चुरान, चुरान, पूरान, पूजक, उजक, पूशान, पूशन, गूगड, सूरत, मूरत, भूचर, यूनिट 145 यहाँ भी सेंटरस दिये गए हैं, उसे आपको अच्छे से पढ़के लिखना है वाण, पूँजान, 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 पूरी, वाण, पूँजान, भाखरी, वाण, पूँजान, भाखरी, वाण ठीखे चात्रा समझ में आ गया हमने क्या क्या पड़ा मैं आशा रखती हूँ आपको उसमें समझ में आ गया होगा थेंक यू